Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, अब आपका macro economics का syllabus लॉन्च हो चुका है। जैसा कि आप में से मैक्सिमम बच्चे मुझसे प्रिंसिपल ऑफ macro economics आप लोगों ने पढ़ा, और ठीक एग्जाम से एक दिन पहले मैंने आपको कहा था कि मेरे ये 12 से 15 घंटे की आप इस वीडियो को आप मैनेज कर लो, आपके 48 नंबर आ जाएंगे। मैंने कुछ आपको 5 से 7 सवाल बताए थे, आपको ये याद होगा, और पूरा पेपर वही 5 से 7 सवाल आपका आया था। और बहुत सारे बच्चे जो हैं बड़े खुश भी हुए जिन्होंने लास्ट के मोमेंट पे पढ़ा और उस चीज़ को उन्होंने कवर करा। और पूरा का पूरा आपका एग्जाम जो है आ, आपके syllabus के अंदर ही रहा और बच्चे बहुत अच्छे से उसको अटेम्प्ट भी कर पाए। लेकिन वो बात थी macro economics की, और उम्मीद करता हूँ आपके बहुत अच्छे मार्क्स भी उसमें आएंगे। लेकिन हम बात करते हैं macro economics का। तो बच्चे macro economics माइक्रो से अलग है ही, ये बात आप भी जानते हैं। लेकिन अब macro economics में ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को मार्क करने की गुंजाइश बहुत कम रह जाती है। फिर भी अपने लेवल पे हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे, वो भी एग्जाम से एक दिन पहले ही बताएंगे। लेकिन इसमें syllabus इसका इतना वास्ट है, इतना बड़ा है, और यहाँ पर आप कुछ चंद क्वेश्चन को लेकर के अगर आप चलेंगे तो वहां पर बड़ा रिस्क होता है। एग्जाम में अगर नहीं अटेम्प्ट हुआ तो आपका पूरा का पूरा करियर बर्बाद होगा, क्योंकि आप लोग sem 6 में हैं और sem 6 में बैक 3 या 4 महीने के लिए नहीं लगेगी, पूरा का पूरा आपका एक साल के लिए आप फेल हो, तो यहां तो कोई चांस ही नहीं है। और मैं आपको बता देता हूं, जितने स्टूडेंट इस बार macro economics में आए हैं उससे ज्यादा स्टूडेंट वो हैं जो मैक्रो में फेल होके बैठे हैं। पिछले साल का पेपर एक अच्छे लेवल का स्टैंडर्ड का था macro economics का, जो इससे पीछे पेपर गया, बच्चों का पेन तक नहीं चलने दिया macro economics ने। और वहां पर बच्चे, इतने ज्यादा बच्चे फेल हुए हैं, और जो बच्चे हमारे पास में पढ़ रहे थे उनका syllabus मैनेज था, syllabus उन्होंने किया था, तो वो तो पास हो गए और एक अच्छे स्कोर की तरफ आगे बढ़े। लेकिन जो सेल्फ के भैया 12वीं वाला है macro economics, इस गलत फहमी में रह गए, वो उनमें मैक्सिमम बच्चे फेल हुए हैं। और इस बार macro economics में नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज़्यादा है, और macro economics को में बिल्कुल भी वो दया की भावना नहीं रखते हैं, क्वेश्चन करा एक ही नंबर देंगे, क्योंकि वो जो चीज़ चेक करते हैं वो आपको कंटेंट में मिलेगा यहाँ पर कि कंटेंट में क्या लिखना है क्वेश्चन में। कुछ ऐसे ही नहीं है कि कोई, कोई कहानी आपको इस मूवीज स्टोरी आप इसको मेकिंग कर देंगे, नहीं कर सकते हैं आप। कहने को तो आप नेशनल इनकम कहेंगे, बट आपके पास में आपको समझना होगा यहाँ पर कि limitation of the GDP concept क्या होता है, सर्कुलर फ्लो क्या होता है, डिटर्मिनेशन आपके पास में introduction of the macro economics, but introduction of macro economics से बहुत कुछ आ जाता है। आपके पास में डिटर्मिनेशन ऑफ जीडीपी, ठीक है ना, एक्चुअल पोटेंशियल जीडीपी क्या होता है, एग्रीगेट एक्सपेंडिचर क्या होता है, कंजम्पशन फंक्शन क्या होता है, इन्वेस्टमेंट फंक्शन क्या होता है, क्लियरिंग जीडीपी, ये आपने नहीं पढ़ा। कंसेप्ट ऑफ एमपीएस और एमपीसी तो थोड़ा बहुत तो आपने पढ़ा हुआ है, बट उसका न्यूमेरिकल पेपर में कैसे आता है ना वो नहीं पढ़ा आपने।
उसका न्यूमेरिकल कैसे एग्जाम में आएगा, वो अलग तरीके से न्यूमेरिकल आएगा। नेशनल इनकम डिटर्मिनेशन, पूरा चैप्टर नेशनल इनकम है ऐसे तो, लेकिन वो चीज़ नहीं है ना, अलग है। Open economy with the government, ये क्या होता है, three circular flow, four circular flow, fiscal policy, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं। या मनी में से क्वेश्चन बच्चे स्किप करते हैं, तो मनी में concept of money and modern economy, monetary aggregates, demand for money, quantity theory of money, ये सारी चीज़ें आपको जो है ना अच्छे से समझने की नीड है। तो ये बैचेस बिल्कुल लाइव रहेंगी आपके पास में। और मैं फिर से आपको अवेयर कर रहा हूँ कि आप इसको macro economics की तरह आप इसको थोड़ा सा आप हल्के में मत लेना, इसको आप बहुत ज़्यादा सीरियस आपको लेना होगा, तभी जाकर के आप इस सब्जेक्ट में पास हो पाएंगे। ये मैं आज स्टार्टिंग में मैं आपको बता रहा हूँ। और तीन महीने में syllabus को मैनेज करना बहुत डिफिकल्ट है सर, क्योंकि आपको मेमोराइज भी करना है इन चीज़ों को। आप सिर्फ सुन करके और लिख के आ जाएंगे पेपर में, नंबर आपको एक ही मिलेगा, चाहे आपको ज्ञान कितना भी है। वो आपका ज्ञान सुनने के लिए नहीं बैठे हुए, आपने क्या लिखा है वही एक्सप्रेस कर रहा है आपका नॉलेज, और लिखने का आपको तरीका होना चाहिए आपके पास में। तो फिर भी मैं आपसे ये कहूँगा कि जो चीज़ एक साल का syllabus है ना, उसको आपको तीन महीने में कवर करना पड़ रहा है, यही अपने आप में मुसीबत है। और इसमें भी अगर आप डिले करते हो तो बहुत बड़ी टेंशन आ जाएगी, क्योंकि इस बार हर बार तो बच्चों को समय मिल जाता था छः महीने semester की प्रिपरेशन के लिए, इस बार आपको समय नहीं मिला। कारण क्या है, आपका पेपर ही बहुत लंबा चला गया इस बार, और ये लंबा चला गया, खुश तो थे कि चलो भाई पेपर के अंदर छुट्टियां मिली छुट्टियां मिली, बट आप ये चीज़ भूल गए कि अगले पेपर का टाइम आपका कट ऑफ हो गया है। तो इसलिए अब आपके पास में जो है टाइम बहुत लिमिटेड है और syllabus बहुत ज़्यादा है। अब इसको आप कैसे मैनेज करेंगे, यही बहुत डिफिकल्टीज है। तो आप ज्वाइन तो मेरे पास में आप पेपर से एक घंटे पहले करेंगे तो मैं तो तब भी आपका मोस्ट welcome ही बोलूँगा, लेकिन मुझे मालूम है syllabus मुझे फिनिश करवाना है, तो इसका syllabus मैं जो है अब स्टार्ट करने जा रहा हूँ। और आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, आप लिंक पे जाइए, contact number, WhatsApp number, application का लिंक है, सब कुछ है, सारी जानकारी आपको वहाँ से मिल जाएगी। तो syllabus को लेकर के आपको बहुत अवेयर होना है। Thank you बच्चों, थैंक यू सो मच।